हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. अभी जो खबर लेके आ रहे हैं वो बहुत से बच्चों के लिए खुशखबरी ही होगा, लेकिन बहुत से बच्चे जो बहुत ज़्यादा पढ़ के बैठे हैं वो थोड़े से उदास हो जाएंगे। लेकिन ऐसे रिस्क के टाइम में ये ठीक ही है, क्या किया जाए। अब ये खबर क्या है ज़रा उसको भी बताएंगे, लेकिन उसके पहले बता दें कि बहुत से बच्चों के लिए बहुत प्रॉब्लम भी हो सकती है। अब ये क्या चीज़ें हैं ज़रा देखने के लिए आप एंड तक बने रहिए, जिसमें कुछ बच्चों का तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी होगा, कुछ बच्चों का बहुत लॉस होने वाला है, लेकिन लॉस किस हिसाब से होगा वो भी समझेंगे, और कुछ बच्चों को इसमें क्या बेनिफिट मिलने वाला है वो भी बताएंगे, और कैसे लॉस होगा ये भी समझने के लिए एंड तक बने रहिए। तो आपको बता दें कि वैसे अभी खबर आ चुकी है कि UG PG को promote कर दिया गया है, आप सभी ने ये जान लिया, जिसमें सेकेंड सेम जो सेमेस्टर वाले हैं, I mean सिर्फ और सिर्फ थर्ड ईयर वालों को छोड़ के, यानी लास्ट सेमेस्टर वालों को छोड़ के बाकी सबको promote की बात आई है। बस आप इतना जानते हैं, लेकिन इतना सच नहीं है। आप ये जान लीजिए कि यहाँ पे वे बच्चे भी एग्जाम देंगे जो फर्स्ट ईयर में डायरेक्ट promote कर दिए गए थे और सेकेंड ईयर में आ गए थे, उनको एग्जाम देना पड़ेगा। यह आप नोट करके रख लीजिए बच्चा, जो बच्चे फर्स्ट ईयर में एग्जाम नहीं दिए थे, या सीधे शब्दों में यह हम कह दें कि B.Sc, B.A या Graduation के सत्र में जब से वो एडमिशन लिए हैं, अगर एक भी बार एग्जाम दिए हैं तो वो promote किए जाएंगे। अगर वो एग्जाम अभी तक Graduation में जब से एडमिशन दिए लिए हैं, एग्जाम नहीं दिए हैं, तो ये बता दें कि उनको एग्जाम देना पड़ेगा, सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर वालों को छोड़कर, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर को सीधे तौर पे promote किया जाएगा। लेकिन वहीं पे अगर दूसरे सेमेस्टर की बात की जाए या फिर सेकेंड ईयर की बात की जाए, तो सेकेंड ईयर वाले जो एग्जाम को अभी फेस ही नहीं किए थे, वो promote कर दिए गए थे डायरेक्ट, तो उनको एग्जाम देना पड़ेगा। इससे बहुत से बच्चे टेंशन में आ जाएंगे, और बहुत से बच्चे तो ऐसे promote हुए होंगे जिसको कि कुछ B.Sc का मतलब भी नहीं मालूम होगा, तो वो अब रिस्क में आ चुके हैं। तो अब आपको बता दें, अगर वो कुछ नहीं पढ़े हैं तो प्लीज़ थोड़ा सा सिलेबस फास्ट करके या फिर हमारे चैनल पे जाके वीडियो को देख के आप फास्ट करके पढ़ लीजिए, क्योंकि उससे बेनिफिट मिलेगा। और आपको बता दें, जो बच्चे एग्जाम में बैठेंगे उनको एक से डेढ़ घंटे तक का पेपर देना हो सकता है, इससे ज़्यादा का शायद नहीं होगा। और बता दें कि 50% ही आपको एग्जाम में क्वेश्चन फेस करने होंगे, पहले की तरह आपको 100% पूरे एग्जाम में क्वेश्चन जो पूछे जाते थे उतना नहीं मिलेगा। वैसे भी 30% रिड्यूस की बात हुई थी, लेकिन उसके बाद भी अब समझ लो वो 30% जो रिड्यूस हुआ था उसमें भी आप 20% आप जोड़ दो, उसके बाद बचा जो सिलेबस का 50% उतना ही आपको एग्जाम देना होगा। बस गलती यहीं पे हो रही है अभी तक कि वो सिलेबस बताया नहीं गया है कि वो 50% में बच्चे किस चीज़ का एग्जाम देंगे।
ये कंफ्यूजन बच्चों के माइंड में आ जाएगा, पक्का बता रहे आएगा कि आखिर वो 50 परसेंट जो एग्जाम में देना है वो कहाँ से देना है। भाई पढ़ने को तो अभी 30 परसेंट रिड्यूस हुआ था, उन्होंने पढ़ लिया जितना परसेंटेज दिया गया कि इतना आप पढ़ लीजिए। अब उसमें से भी बताया जा रहा है कि 50 परसेंट आपको एग्जाम में फेस करना होगा, तो अब कंफ्यूजन ये बनेगी कि वो 50 परसेंट आखिर आएगा कहाँ से। इसलिए आप लोग जो थर्ड ईयर वाले बच्चे हैं वो कंटिन्यू पूरा पढ़ चुके हैं, एक बार रिवाइज कर ले, हमारे वीडियो को पूरा रिवाइज करें, क्योंकि हम वन बाई वन टॉपिक दिए हैं बेटा, तुरंत रिवाइज कर लीजिए। और वे बच्चे जो जिस कॉलेज में एग्जाम दे चुके हैं, क्योंकि कुछ जगहों पे फर्स्ट ईयर का एग्जाम हुआ था पिछले सत्र में और एग्जाम के बाद उनका रिजल्ट आया था, तो वो एकदम निश्चिंत रहे, वो सेकेंड ईयर में इस बार Promote कर दिए जाएंगे। लेकिन जो बच्चे फर्स्ट ईयर में बिना एग्जाम दिए सेकेंड ईयर में आए थे, Promote करके आए थे, वो सेकेंड ईयर में अब एग्जाम देंगे, एग्जाम देने के बाद ही वो थर्ड ईयर में जाएंगे। जो सेकेंड ईयर में एग्जाम देने वाले बच्चे हैं वो भी सेकेंड ईयर का सारा वीडियो जाके देखें। फर्स्ट ईयर के बच्चे सब के सब Promote कर दिए गए हैं और सेमेस्टर के वो बच्चे जो फर्स्ट सेमेस्टर में होंगे वो सीधे Promote कर दिए गए हैं। लेकिन और बता दें, लास्ट सेमेस्टर का एग्जाम आप लोगों को देना होगा, जो लास्ट सेमेस्टर के बच्चे होंगे उनको एग्जाम देना होगा, या थर्ड ईयर में या लास्ट ईयर में जो बच्चे होंगे उनको भी एग्जाम देना होगा। ये तो थी UG की बात। पीजी के वो बच्चे जो सीधे Promote किए गए थे उनको तो एग्जाम देना ही पड़ेगा, और जो अभी फर्स्ट ईयर में या फर्स्ट सेमेस्टर में होंगे उनको Promote कर दिया जाएगा। पीजी में भी यही सेम रूल है। हाँ, बात ये रही कि एग्जाम आप लोगों को एक से डेढ़ घंटे तक ही देना है, प्लस इसको Promote करने के बाद जब जो रिजल्ट आएगी उसमें भी जो बच्चे चाहेंगे वो अंक सुधार के लिए एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं और फिर से एग्जाम दे के अपने अंक को सुधार सकते हैं। यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को तेज़ी से सबके पास फैलाइए, क्योंकि सबको 50% सिलेबस की जानकारी अभी नहीं है। तो चैनल से आएँ और जुड़े और कमेंट करके जरूर पूछें कि क्या होगा। Thank you for watching my video.